डियर फ्रेंड्स, आज हम सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर एट का फाइव। फाइव में क्या देख सकते हैं? फाइव में है क्वेश्चन नंबर फाइव में ट्वेंटी सेवन, कितना है? Twenty seven p cube, twenty seven p cube minus one by two hundred sixteen minus nine by two p square plus one by four p, right. अभी हम जो आइडेंटिटी यूज करेंगे उसे हम लिख लेते हैं। सबसे पहले हम आइडेंटिटी यूज करेंगे x cube minus y cube, right. ये आइडेंटिटी यूज करेंगे। ये क्या होता है? X माइनस वाई का होल क्यूब, ये वाला लेंगे, ठीक है। ये, ये वाला नहीं, हम ये वाला ले, ले, ले लेते हैं, ठीक है। अभी हम ये वाला लेंगे x minus y whole cube, right. X minus y whole cube, ये वाला आइडेंटिटी यूज करेंगे, x, x minus y, ये वाला आइडेंटिटी हम अभी यूज करेंगे, x minus y whole cube. क्या आइडेंटिटी होता है? होता है x cube minus y cube minus three x y into x minus y. ये आइडेंटिटी हम अभी यूज करेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि ट्वेंटी सेवन पी क्यूब ये किसका क्यूब है। हम इसको लिख सकते हैं three p, x is equal to लिख सकते हैं थ्री पी। थ्री पी का होल क्यूब करेंगे तो हमारा ट्वेंटी सेवन होगा। P into p, p cube, three three nine, three nine twenty seven, x equal to three p लिख सकते हैं। वाई ये one by one hundred, one by two hundred sixteen है, वन बाई टू हंड्रेड सिक्सटीन किसका होल क्यूब है? ये होल क्यूब है माइनस वन बाई सिक्स का, वन बाई सिक्स का whole cube, one by six का होल क्यूब करने से वन बाई टू हंड्रेड सिक्सटीन आता है मेरा, ठीक है। एक्स लेंगे थ्री पी, वाई लेंगे वन बाई सिक्स। देखिए हम इसको कर सकते हैं। सबसे पहले होता है एक्स क्यूब, यानी कि थ्री पी का होल क्यूब हम लिख सकते हैं, ठीक है, माइनस वाई क्यूब, वाई कितना है? वन बाई सिक्स है, वाई वन बाई सिक्स का होल क्यूब लिख सकते हैं, minus three x y, three into x कितना है? थ्री पी है, Y कितना है? वन बाई सिक्स है into x minus y, x कितना है? थ्री पी माइनस वाई है वन बाई सिक्स। अभी मल्टीप्लाई करके देखेंगे ये हमारा इससे सेम हो रहा है कि नहीं। हम देख लेते हैं पहले थ्री पी का होल क्यूब करेंगे तो twenty seven p cube, right, three three nine, three twenty seven, one by six का होल क्यूब, वन बाई सिक्स को हम थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो one by six into one by six into one by six, ठीक है। तो इसे हम करते हैं one by thirty six into one by six, thirty six into one by six. इसे हम मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी सिक्स को सिक्स के, थर्टी सिक्स को हम सिक्स से मल्टीप्लाई करते हैं, six is thirty six, six eighteen, nineteen, twenty, twenty, two hundred sixteen. देखिए मेरा आ गया, right, two hundred sixteen. One by six को तो one by two hundred sixteen minus, हम यहाँ पर देखिए यहाँ पर क्या कर रहे हैं, थ्री थ्री ज़ नाइन, राइट, हाँ थ्री से ये टू कटेंगे तो ये टू आ जाएगा, तो nine by two p into p, p square minus आ गया, माइनस इंटू माइनस प्लस हो गया। अभी इसको मल्टीप्लाई करके देखेंगे, ठीक है। सबसे पहले देखते हैं पी, यहाँ पर देखिए पी मेरा आ गया, सिर्फ एक पी है। अभी सब मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ रहा है, देखिए यहाँ पर थ्री थ्री नाइन है ऊपर में, राइट, और नीचे कितना आ रहा है सिक्स थर्टी सिक्स, राइट। फिर से अगर काटेंगे nine nine, four nine thirty six, one by four, ये वन बाई फोर है, राइट। तो ये हमारा जो टर्म है ये एकदम ठीक है। तो इसे हम लिख सकते हैं three p minus one by six का होल क्यूब, और फैक्टराइज फॉर्म में अगर हम लिखेंगे तो लिख सकते हैं three p minus one by six into three p minus one by six into three p minus one by six. This is the answer, ठीक है। Dear friends, if you like this video, please subscribe, like and share. Thank you everybody for watching this video.